नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कौशल और आप देख रहे हैं KK Research Studio. आज हम लोग बात करने वाले हैं iodine के बारे में। अ, कब और कैसे ये iodine इतना महत्वपूर्ण हो गया हमारे लाइफ में कि आज के डेट में यदि हम सॉल्ट खरीदते भी हैं, नमक खरीदते भी हैं, तो केवल और केवल iodine युक्त नमक ही खरीदते हैं। कब सरकार ने अपने पेड media के थ्रू, अपने media और अपने तंत्र मंत्र सॉरी यंत्र के थ्रू, हाँ, जो कम्युनिकेशन जो टूल्स हैं उनके media और दूरदर्शन वगैरह वगैरह के थ्रू जो है, कब उन्होंने ये पाठ पढ़ा दिया सभी को कि भाई iodine युक्त नमक ही खाना है, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे दिमाग में या सभी के दिमाग में ये उठना चाहिए कि वाई iodine? क्या 30-40 साल पहले तक लोग नमक नहीं खाते थे क्या? ऐसा तो नहीं है नमक नहीं खाते थे लोग, है ना। लेकिन मैं आज आपको वो गूढ़ रहस्य बताऊंगा इन सब चीज़ों के पीछे कि भाई नमक का और हमारे शरीर का खराब होने का रिलेशन क्या है, नमक का और ये सभी जो मेडिकल माफिया है, जो जिस तरह के जो ड्रग ये लोग बना रहे हैं, BP वगैरह वगैरह का, है ना, इन सब जगहों में, हार्ट का, इन सब जगहों पे ये iodine युक्त नमक कितना हद तक अपना प्रभाव छोड़ता है, ये समझने की बात है। क्योंकि everything is connected, if you look at it, everything is connected. Iodine iodine बोल के हाँ सभी को <laughs> ठीक है। तो कहने का ये मतलब है मेरा कि iodine युक्त ही नमक जब 30 साल पहले तक लोगों को नहीं चाहिए था, अचानक से ऐसा 30 साल पहले हुआ क्या जिसके वजह से कि iodine युक्त नमक ही सबको ज़रूरी कर दिया गया। तो ऑब्वियसली मेडिकल माफिया का अपना रिसर्च ग्रुप है, अपना साइंटिस्ट है, ग्रुप है, पैसे पे ये पूरा गेम चलता है और उन्होंने गेम चलाया। अब जैसे मतलब बाहरी देशों में iodine की iodine की मात्रा कम पाई गई लोगों में सर्वे वगैरह के दौरान, तो बता दिया गया कि iodine ही ज़रूरी है आपके शरीर के लिए। लेकिन India में ऐसा कोई प्रॉब्लम कभी नहीं, कभी से नहीं था। यदि ऐसा कोई प्रॉब्लम होता तो हज़ारों साल से लोग iodine के आ, क्या बोलते हैं, iodine का जो आ, जो लेस आयोडाइड फूड हम लोग यदि खा रहे होते तो हम लोगों को गॉइटर्स वगैरह की, या फिर हम लोगों के जो हार्मोन का जो रेगुलेशन होता है थायराइड हार्मोन्स के थ्रू, थायराइड ग्लैंड के थ्रू, और थायराइड ग्लैंड का रेगुलेशन कैसे होता है तो iodine से। तो ये सब में हम लोगों को प्रॉब्लम्स होता, हमारे शरीर को प्रॉब्लम्स होता। लेकिन 30-40 साल पहले तक तो ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा था। इक्का दुक्का इधर उधर केसेस दिख सकते हैं, लेकिन वो वो केसेस तो आज भी आपको देखने को मिल सकते हैं। किसी को गॉइटर हो गया, किसी को सूजन हो गया, है ना, या किसी को डायरिया हो रहा है excessive iodine की वजह से, या लेसर ऑफ iodine की वजह से, हार्मोनल मेटाबॉलिज्म सही नहीं है अगेन iodine की वजह से। तो कहने का ये मेरा मतलब है कि 30-40 साल पहले ऐसा क्या था और अभी क्या हो गया। और 30-40 साल पहले यानी कि 1986 में जब ये योजना सरकार की तरफ से लाई गई, तो तो ऐसा क्या था, है ना, क्या बिजनेस इसके पीछे था, कौन सा रहस्य <laughs> था, वो हम लोग आज जानने की कोशिश करेंगे, है ना। तो सबसे पहले what is iodine? Iodine simple form में यदि देखा जाए तो iodine is an element found in small amounts in everyone's body, ठीक है। ये करता क्या है, तो ये आपके हार्मोन को रेगुलेट करता है। किसके थ्रू? तो थायराइड हार्मोन के थ्रू, सॉरी, ये ग्रोथ को, आपके ग्रोथ को, मेटाबॉलिज्म को, इंपॉर्टेंट फंक्शंस जो आपके बॉडी के अंदर के, उन सबको रेगुलेट करने की कोशिश करता है with the help of thyroid hormones. और ये थायराइड हार्मोन बनाने के लिए iodine की जरूरत होती ही होती है, ठीक है। कितना iodine का जरूरत होता है, तो बच्चों में, बड़ों में, सबसे बड़ों में मतलब उन्नीस साल से ऊपर के लोगों में ग्यारह सौ माइक्रोग्राम पर डे के हिसाब से बोल रहा है ये लोग, जो कि हमको लगता है कि बहुत ज़्यादा है, बट फिर भी बोल रहा है ये लोग, ठीक है। Consuming more than the tolerable upper intake level of your age group can lead to iodine, iodine poisoning. Now what is iodine poisoning? मतलब हम लोग एक्सेसिव ऑफ iodine खा रहे हैं। आप ध्यान से देखिए तो आज के डेट में आपको जितने भी मार्केट में हर प्रोडक्ट में या तो ज़्यादा सॉल्ट मिलेगा या फिर ज़्यादा चीनी मिलेगा, शुगर मिलेगा, ठीक है। और ये दोनों ही आपके हार्मोनल इम्बैलेंस को पैदा करने के लिए काफ़ी सक्रिय भूमिका निभाती है। बहुत ज़्यादा नमक, जैसे चिप्स वगैरह हो गया, कुरकुरे, हाँ, पता नहीं क्या क्या आजकल रिंग्स, ये वो बहुत सारे चीज़ आ रहे हैं, ठीक है। और शुगर का तो कुछ कहना ही नहीं है, मीठा मिठाई वगैरह, स्वीट्स वगैरह तो है ही। उन on top of it you have cola, cold drinks, you know, वो फैक्ट्री में बनाए गए जूसेस वगैरह वगैरह, है ना। और राइस का क्वालिटी देख लीजिए, पहले के अपेक्षा आज के रेट का जो राइस का क्वालिटी उसमें शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है, यानी ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। तो कहने का मेरा ये मतलब है कि शुगर और नमक ये दोनों ही आपके और हमारे शरीर के लिए काफ़ी खतरनाक है। क्यों? क्योंकि ये हार्मोनल इम्बैलेंस पैदा करता है। अब जितने भी हार्मोनल इम्बैलेंसेस हैं आपके शरीर में, if, if your metabolism doesn't regu- get regulated properly because of your hormonal imbalance, if your metabolism is not working, आपका शरीर सही से काम नहीं कर रहा है, तो ऑब्वियसली आप कई तरह के खतरों से, खतरों के लिए आप प्रोन हो जाएंगे। जैसे किसी को हार्ट का प्रॉब्लम हो रहा है तो हार्ट अटैक आएगा, किसी को लिवर का प्रॉब्लम हो रहा है, कैंसर वगैरह के कार्सिनोजन के वगैरह की वृद्धि हो रही है, मात्रा बढ़ रही है, तो कैंसरस नए नए रूप में आपके शरीर पर अटैक कर सकता है। तो ये बात हमारे मेडिकल माफिया के लोगों को, जो बिजनेस चलाते हैं, जो टाइकून्स हैं, बड़े-बड़े पी फाइजर वी फाइजर टाइप के जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, उनको ये सब बातें बहुत अच्छे से पता है कि आपके शरीर का हार्मोनल इम्बैलेंस कर दो यार, ये तो हमेशा ड्रग के ऊपर ही डिपेंडेंट रहेगा। एलोपैथिक इंडस्ट्री है ही, चलाना है ही। तो this is how it is all connected. Iodine is connected because एक जमाने में 1986 के तरफ जब टाटा, टाटा कंपनी को काफ़ी लॉसेस हो रहे थे, 1986 के टाइम पे काफ़ी लॉसेस हो रहे थे। किस लिए? क्योंकि उनको जो भी उनके जो वेस्टेज हैं और जो गुजरात का जो पोर्ट है उनका, जो पोर्ट से जब वो लोग, आ, क्या बोलते जो तेल वगैरह मंगाते हैं वगैरह वगैरह जो भी मंगाते हैं, तो ये, ये वाला जो आर्टिकल है ना, ये आर्टिकल मैं आपको रख दूंगा। ये आर्टिकल बड़ा ही अच्छा, बहुत मेहनत लगा इस आर्टिकल को ढूंढने में, बट ये मिल गया ये आर्टिकल। ओके, तो ये आर्टिकल देखिए, नीना श्रीवास्तव बोल के कोई है, उन्होंने कितने अच्छे से इस, इस आर्टिकल को लिखा है। Salt, regular salt that we are using in cooking, chemical it is called sodium chloride और NaCl2। Very good. When we were young this salt was produced by evaporating sea water. कहने का मतलब पहले 30 साल 40 साल पहले तक, 30 साल पहले तक हम लोग समुद्री नमक खाते थे, समुद्री नमक खाते थे या फिर चट्टान वट्टान से तोड़ के, यानी कि रॉक सॉल्ट वगैरह खाते थे, है ना। रॉक सॉल्ट हो गया, पिंक सॉल्ट हो गया, ये सब हम लोग खाते थे। आज के रेट में आप देखिए, आज के रेट में इंटायरली चेंज्ड, पूरा India चेंज्ड। अब हम लोग वो नमक नहीं खाते हैं, सेंधा नमक या काला नमक या रॉक सॉल्ट वगैरह नहीं खाते हैं। क्यों नहीं खाते हैं? क्योंकि अब हमारे घर के गृहिणियों को ये जो फ्री फ्लो नमक होता है ना, वो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि जिस the moment you mix more and more iodine, ये क्या करता है, इसका फ्री फ्लोनेस बढ़ा देता है। हम्म, तो पहले जो एबंडेंटली अवेलेबल था, कभी भी कहीं पर भी आप सी वाटर लेके एवापोरेट करके समुद्री नमक खा सकते थे। आज के रेट में वो एबंडेंटली अवेलेबल, अवेलेबल नहीं है, मतलब आपके पास नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अब जो है सरकार की तरफ से ये लग गया कि भाई इसको Iodized Salt बना के ही आप बेच सकते हैं मार्केट में, ठीक है। क्या चेंज हुआ था 1986 में? ये लड़की बहुत ही अच्छा लिखती है। But in 1986 things changed. कैसे? टाटाज अप्रोच्ड, है ना, Rajiv Gandhi government with request to sell iodized salt. They gave a reason that people in northeastern state suffer from iodine deficiency. अब ये सर्वे किसने कराया? तो ऑब्वियसली टाटा ने करवाया होगा, है ना। टाटा ने करवाया होगा कि भाई चलो चलो एक सर्वे लिखाओ और साइंटिस्ट लोगों को, दो तीन लोगों को इन्फ्लुएंस करके, लॉबिंग करके, भाई ऐसा एक रिसर्च निकाल निकाल और यही रिसर्च लिख के जाके हम, हम लॉबी करेंगे इसके ऊपर कि भाई आप Iodized Salt जो है वो बेचना स्टार्ट करवाइए नॉर्दर्न ईस्टर्न में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में iodine डिफिशियंसी की वजह से बहुत सारे लोग सफ़र हो रहे हैं, हाँ, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो salt with iodine will prevent all decreases diseases arising from iodine deficiency. बाप रे बाप, कितना सारा डिफिशियंसी डिसीजेस वगैरह आ रहा था उस समय 30-40 साल पहले तक iodine की वजह से, और उसका खूब अच्छा मार्केटिंग भी हुआ, दूरदर्शन ये वगैरह में काफ़ी अच्छा मार्केटिंग भी किया गया। So the corporate lobbying worked. Rajiv Gandhi government banned human consumption of natural sea salt and made it mandatory to use iodized salt all throughout India. Since Tatas were the only iodized salt producers, they instantly created monopoly. अपना मोनोपोली क्रिएट कर लिया टाटा ने। अब ये टाटा के पास इतना नमक आया कहाँ से भाई? तो the ladies like the salt because it was not getting sticky during monsoon, because sea salt sticky हो जाता है, ठीक है, आप देखे होंगे कभी-कभी। तो एक, एक small amount and, and small quantity भी बहुत ज़्यादा था टेस्ट वगैरह बढ़ाने के लिए। हम्म, तो बट जो प्राइसेस थे टाटा के वो फाइव टाइम्स ऊपर थे सी सॉल्ट से। But nobody knows the real story why Tata's lobbied to ban natural sea salt. Tata Chemicals had a huge chemical plant in Mithapur, Gujarat state. Mithapur में इनका बहुत बड़ा केमिकल प्लांट था। They used to produce tons of chemically induced salt as a byproduct in the chemical process. Chemical process में ये जो केमिकल प्लांट जो था इनका मीठापुर में, बाई प्रोडक्ट के तौर पे इनका साल्ट वगैरह ये होते थे, केमिकली बनते थे बाई प्रोडक्ट के तौर पे। मतलब नहीं होता है पूरा काम धाम खत्म हो गया तो जो बाई प्रोडक्ट बचा वो सॉल्ट बच जाता था इनके पास, ठीक है। अब ये सॉल्ट जो है लैंडफिल में आप यदि मतलब लैंड, अ, के अंदर दबाओगे तो क्या होगा, आपको लैंड डिस्ट्रॉय कर देगा। तो फार्मिंग लैंड इतना इतना होता भी नहीं था पहले, लोग देते भी नहीं थे, है ना। तो कितना आप फार्मिंग लैंड को बर्बाद करोगे सॉल्ट घुसा घुसा के अंदर, है ना। तो hence Tata Chemicals had created rail road tracks to take the salt to the sea and dump it in the sea. मतलब वापस सॉल्ट जो है सी में डंप करने का प्रोग्राम उन्होंने लगाया। Naturally they were spending huge money in disposing that salt, obviously बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहे थे ना, लेकिन hence they followed the western ideology of creating iodized salt. When Indian government changed the rule, Tata Chemicals started making huge profit instead of spending money in disposing the salt. कहने का मतलब जो सॉल्ट को डिस्पोज करने के लिए जो इनको इतना पैसा लग रहा था, अब वही सॉल्ट जो है अब इनके लिए प्रॉफिटेबल बिजनेस बन गया। ये बात यहीं तक नहीं है, अब मैं आपको बताऊंगा कि ये तो टाटा का जो एक छोटा सा प्रयास था अपने आप को प्रॉफिटेबल बनाने का, हाँ, दो चार साइंटिस्ट को मिला के, वो हो गया उन्नीस सौ छियासी में। हम्म, लेकिन इसका जो जड़ है, इस आयोडीन, आयोडीन बोल के जो जड़ जो पैदा किया गया, वो जड़ यहाँ पर नहीं है, वो जड़ आपको फोर्टीज फिफ्टीज में ही है। हाँ, आयो, ये केमिकल प्लांट्स तो अभी ये टाटा का था ना, केमिकल, केमिकल प्लांट्स जो है जर्मन, यूएस के बहुत सारे जो petrochemicals plants, petrochemical plants specially Rockefellers के, जो कि पेट्रो, अ, पेट्रोलियम का उस समय बेताज बादशाह था उन्नीस सौ, अ, बीस से लेके अस्सी तक में, पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स में जो बाई प्रोडक्ट है वो सॉल्ट होता था, और सॉल्ट को डिस्पोज करने के लिए उनको भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती थी, ठीक है। मेहनत मतलब पैसा देना पड़ता था, लगाना पड़ता था, लैंडफिल करना पड़ता था, फार्मिंग लैंड बर्बाद होते थे। तो there was so much, so much of cost associated with disposing the salt. तो उन्होंने क्या किया, बड़े ही मजे से दस पंद्रह बीस साइंटिस्ट को मिला के अच्छा एक कम्युनिटी बना के, भाई Iodized Salt, iodine हम लोगों को बेचना है। अरे भाई सौ साल, चलो डेढ़ सौ साल मान लो, सौ डेढ़ सौ साल से पहले, यानी कि अठारहवीं शताब्दी हुई, सोलहवीं शताब्दी हुई, उन्नीसवीं शताब्दी हुई, मतलब हजारों हजार साल से जब Iodized Salt बन नहीं रहा था, तो क्या iodine की डिफिशियंसी के वजह से लोगों में प्रॉब्लम्स हो रहे थे? किसने कहा? कहीं पर भी आपने किसी भी इस डिसीज का नाम कहीं पर भी किसी भी इतिहास बुक में सुना? नहीं सुना होगा। क्यों नहीं सुना होगा? क्योंकि कभी कोई प्रॉब्लम था ही नहीं। तो Iodized Salt जो है, it is chemical by product. जो पेट्रोकेमिकल्स होते हैं ना, उनको प्रोसेसिंग करने के बाद इनके बहुत सारे अवशेष बचते थे, उससे इनका बाय प्रोडक्ट इनका सॉल्ट बनता था, और यही सॉल्ट को डिस्पोज करने के जगह पे इन्होंने उसको एक प्रॉफिटेबल बिजनेस बना दिया, और ये प्रॉफिटेबल बिजनेस इनके लिए बड़ा ही फायदेमंद हुआ। क्यों? अब देखिए, अब इसका रिलेशन देखिए ध्यान से। यदि आपके शरीर में नमक गया, iodine ज़्यादा मात्रा में गया, एक्सेसिव अमाउंट में जब आपको iodine गया, तो क्या-क्या आपको होगा? बर्निंग सेंसेशन होगा आपके माउथ में, नौसिया होगा, वॉमिटिंग होगा, डायरिया होगा, है ना। आपको क्या होगा? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा इनका बिजनेस ब्लड प्रेशर होगा, ठीक है। BP का बिजनेस फिर स्टार्ट होगा, फलना फुलना होगा। BP का मेडिसिन देखिए, रॉकफेलर के जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, मेडिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, और जितने भी, अ, जो हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, वो सब आज के डेट में उन्हीं के बनाए हुए जो पेट्रोकेमिकल्स प्रोडक्ट के बाय प्रोडक्ट्स में जो भी उनके बनाए हुए ड्रग्स हैं, उन्हीं ड्रग्स को ये लोग मार्केट में बेच रहे थे। तो कितना अच्छा से एक चीज, यानी कि iodine केवल वर्ड एक रिसर्च वगैरह ला के, और कहाँ से ला के, इंड्यूस करके, मार्केट को इंड्यूस करके आप क्या बेचना स्टार्ट कर देते हो? BP के ड्रग्स, डायरिया के ड्रग्स, नौसिया के ड्रग्स, वॉमिटिंग के ड्रग्स। समझ रहे हो आप? तो this is how you know things business gets created. पहले रिसर्च लेके आओ, पहले मार्केट तैयार करो उसके लिए, है ना, मार्केट को प्रिपेयर करो धीरे धीरे, एक, एक तीन साल चार साल के अंदर मार्केट जब प्रिपेयर हो जाएगा कि हाँ भाई हाँ ऐसा कुछ प्रॉब्लम तो है, लोगों में ऐसा ग्वाइटर का प्रॉब्लम आ रहा है, हाँ हार्मोनल इम्बैलेंसेस हो रहे हैं because of iodine deficiency वगैरह वगैरह, and then you introduce, then you introduce your drug, BP का ड्रग। बट, बट एक चीज़ हम लोगों को समझना चाहिए, सभी को समझना चाहिए कि iodine जो है हर प्रोडक्ट्स, हर प्रोडक्ट में ऑलमोस्ट लीफी, सारे लीफी वेजिटेबल में आपको iodine नज़र आ जाएगा। आप मार के देखो iodine, हाँ iodine, iodine related, related vegetables, हाँ मार के देखो आपको मिल जाएगा वेजिटेबल्स, जितने भी iodine रिलेटेड वेजिटेबल्स हैं वो भी आ जाएंगे आपको देखने को, है ना।
आ, ये काम नहीं कर रहा है क्या, ठीक है, बट एनीवे, तो आयोडीन हर चीज़ में आपको मिलेगा। आयोडीन आखिरकार मिलता कहाँ से इनको है, तो मिट्टी से ही मिलता है। और समुद्र में जो नमक जो जाता है वो नमक कहाँ से जाता है, यही बरसात का पानी जब मिट्टी के ऊपरी लेयर को बहा कर जब लेके जाता है तो अपने साथ साथ इसके जो, अ, नमक का जो अवशेष है, एन ए सी एल जो है, वो भी वो उठा के लेके चला जाता है, समुद्र में गिर जाता है, है ना, नदी के रूप में। पहले नदी में मिलेगा, पहले छोटे छोटे पॉन्ड में मिलेगा, फिर नदी में मिलेगा, नदी में मिलते मिलते सीधे सागर तक पहुंचेगा, राइट। और सागर जो है समंदर बड़े बड़े महासागर तक पहुंचेगा। तो this is how iodine gets, you know, reaches out to the ocean as well. तो ये कहना गलत होगा किसी को भी कि भाई आयोडीन जो है वो मतलब केमिकल बाय प्रोडक्ट भी, अ, मतलब बना सकते हैं और वहीं से हम लोग जो है आयोडीन रिच सॉल्ट बना के हम लोग, अ, लोगों को दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और इसी के ऊपर ये हमारा मेडिकल माफिया का जो है पूरा बिजनेस जो है वो चलता है। तो आई वुड से मेरा रिकमेंडेशन क्या होगा, मेरा रिकमेंडेशन यही होगा कि भाई आयोडीन से जितना दूर रह सके रहिए, कहने का मतलब Iodized Salt से जितना दूर रहना है रह सके रह सकते हैं रहिए, क्योंकि ये जो, अ, table salt आप देख रहे हो उसमें 33% सिलिका मिला हुआ रहता है। अभी सिलिका जो है वो इट्स लाइक छोटे छोटे ब्लेड, अ, रेजर्स, वो आपके शरीर के अंदर कट्स करते हैं और कट्स के वजह से जो एक ब्लड क्लॉटिंग की संभावना होती है वो संभावना आती है। आप किसी भी पाइप के अंदर यदि मान लीजिए ब्लड क्लॉटिंग हुआ और ब्लड क्लॉटिंग के अंदर मतलब जो उसका जो आयतन है, जो, जो, जो स्पेस है, यदि वो कम होगा तो ऑब्वियसली जो, जो ब्लड का जो प्रेशर है मूवमेंट का वो बढ़ जाएगा, है ना। That is what is called blood pressure. So understand these, uh, small small things. ये छोटे-छोटे चीज़ें हैं जो कि हम लोगों को समझने की ज़रूरत है और यदि ये छोटे-छोटे चीज़ों को हम लोग क्योर करना स्टार्ट कर दिए, उन लोगों को उन सब चीज़ों को हम लोग समझ के आगे बढ़ना स्टार्ट कर दिए, रादर देन यू नो, uh, क्या बोलते हैं, जो देखने में अच्छा नमक के जगह पर रॉक सॉल्ट खाना स्टार्ट कर दिए, छोटी-छोटी चीज़ें अगेन, तो I don't think so you know it will not be a days too far for us to recover fully from all these, uh, you know, अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं मेरे दिमाग में लेकिन मैं बोल नहीं सकता, ठीक है। बट एनीवेज, uh, इसी के साथ ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ, uh, अपने नेक्स्ट वीडियो तक के लिए। uh, देखने के लिए धन्यवाद। uh, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।